इधर ईस्ट में देखा जाए तो उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, तो इन सभी क्षेत्रों के आसपास आसानी से जो rambutan की खेती वो हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये मध्य प्रदेश में नहीं होगा या उत्तर प्रदेश में नहीं होगा, बशर्ते कि इनमें। Hello and welcome to amazing farming tech with Rahul. मैं हूं राहुल और आप सभी का स्वागत करता हूं दिल से। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे rambutan की खेती के बारे में, कैसे हम rambutan की खेती करके करोड़ों रुपए की आमदनी कर सकते हैं। rambutan, जिसका कि ओरिजिन मलेशिया को माना जाता है, मलेशिया, श्रीलंका और जितने भी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं जैसे थाईलैंड हो गया, लाओस, कंबोडिया, इन सब देशों में rambutan की खेती की जाती थी। फिर बाद में इसको वहीं से इंपोर्ट कराया गया भारत में और भारत के तमिलनाडु, कर्नाटका, इन क्षेत्रों में लगाया गया। और उसके बाद पाया गया कि इसमें बहुत अच्छी फ्रूटिंग आ रही है और इसका टेस्ट भी लाजवाब है। साथ ही हम आज आपको एक ऐसे किसान भाई के जो एक्सपीरियंस है rambutan की खेती में, उसके बारे में भी शेयर करेंगे कि उन्होंने क्या क्या गलती किया rambutan की खेती से और उन्होंने क्या इम्प्रूवमेंट किया जिससे कि आज वो एक करोड़ों की कमाई कर रहे हैं। किसी भी पौधे को अच्छे से उग पाने के लिए उसको एक निश्चित वातावरण की जरूरत होती है। आइए जानते हैं कि rambutan की खेती हमारे देश में किन किन राज्यों में अच्छे से की जा सकती है और किन किन राज्यों में अभी खेती शुरू हो चुकी है। rambutan एक tropical fruit है, मतलब इसको जितने भी ट्रॉपिक्स वाले एरिया हैं वो कहीं भी हो सकते हैं, भारत में भी हो सकते हैं, श्रीलंका में भी हो सकते हैं, उन क्षेत्रों में उगाए जा सकते हैं। ट्रॉपिकल का मतलब ऐसे क्षेत्रों से है जहाँ पर जो मॉइस्चर है उसमें वाटर कंटेंट ज़्यादा हो, जैसे कि हमारे तमिलनाडु, कर्नाटका वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। वहाँ पर जो एयर है उसमें पानी की मात्रा, जिसे कि हम लोग उमस कहते हैं या मॉइस्चर कहते हैं, तो हवा में जो पानी की मात्रा है वो थोड़ी ज़्यादा रहती है। ये सबसे बेहतरीन आइडियल कंडीशन होती है rambutan की खेती के लिए। तो जितने भी हमारे तटवर्ती राज्य हैं जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, इधर ईस्ट में देखा जाए तो उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, तो इन सभी क्षेत्रों के आसपास आसानी से जो rambutan की खेती वो हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये मध्य प्रदेश में नहीं होगा या उत्तर प्रदेश में नहीं होगा, बशर्ते कि इनमें पहले ट्रायल हो, फिर ट्रायल के बाद क्या रिजल्ट आता है वो हम देख के बात करेंगे। लेकिन अभी जो किसका जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से इन इन क्षेत्रों में, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका में तो हो ही रहा है, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, जितने भी तटवर्ती राज्य हैं वहाँ पर थोड़ा सा जो उमस है वो ज़्यादा रहता है, तो वहाँ पर इसको आसानी से उगाया जा सकता है। लेकिन बाकी क्षेत्रों में भी इसको उगा के अभी ट्रायल में चल रहा है। rambutan की खेती के लिए अगर कोई निश्चित तापमान की बात करें तो बाईस से तीस डिग्री सेल्सियस में ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है और ये टेम्परेचर इसके लिए बहुत ही आइडियल कंडीशन बनाता है rambutan की फ्रूटिंग और ग्रोथ के लिए।
Rambutan की खेती में जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है कि हमें पता ही नहीं है कि इसके पास कौन कौन से rambutan के वैरायटीज हैं जिसकी खेती करके हम लाभ कमा सकते हैं। हमारे किसानों के पास ट्रू प्लांटिंग मटेरियल पहुंच पाना बहुत ही एक चुनौती है, लेकिन हाँ, इस कार्य को हम लोग सब मिलकर करेंगे। तो चलिए जानते हैं कि कौन कौन से rambutan की अच्छी वैरायटीज हैं जिसकी हमें खेती करनी चाहिए। Rambutan की मुख्यतः तीन वैरायटीज हैं कमर्शियली। सबसे पहले नंबर पर आता है एन एटीन rambutan variety, दूसरे नंबर पर आता है E thirty five rambutan variety और तीसरे नंबर पर आता है we red rambutan variety. सबसे जो ज़्यादा कमर्शियली यूज की जाने वाली वैरायटी है वो है एन एटीन वैरायटी और E thirty five. N eighteen की बात करें तो जो एन एटीन rambutan होता है उसका छिलका लाल रंग में आता है और ई थर्टी फाइव rambutan का जो छिलका होता है वो येलोइश ग्रीन कलर में आता है और दोनों का टेस्ट में थोड़ा बहुत डिफरेंस है। लाल जो rambutan होता है, जो एन एटीन वैरायटी है हमारा, उसका टेस्ट स्वीटनेस के साथ साथ थोड़ा सा टेंगीनेस आपको मिलेगा, जबकि जो E thirty five rambutan variety है ये पूरी तरह से आपको स्वीट मिलेगा, इसमें थोड़ा सा भी टेंगीनेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब आते हैं हमारे तीसरे चरण में कि जो rambutan की खेती होगी तो rambutan का पौधा से पौधा का डिस्टेंस क्या रहेगा और rambutan के पौधे का लाइन से लाइन की दूरी क्या रहेगी। तो अगर आइडियल कंडीशन की बात करें तो एक एकड़ में लगभग तीस rambutan के पौधे लगते हैं। आइए जानते हैं कि rambutan को हम किस प्रकार से उगा सकते हैं। rambutan को उगाने के तीन तरीके हैं। सबसे पहले तो आप बीज से इसको उगा सकते हैं। जब आप बीज से पौधे को उगाते हैं तब आपको लगभग आठ से दसवें साल में आपको फ्रूटिंग देखने को मिल जाती है। लेकिन अब ग्राफ्टेड वैरायटीज की बात करें, जब आप ग्राफ्टिंग करते हैं rambutan की तो आपको तीसरे साल से जो फ्रूटिंग आना है वो उसकी शुरुआत हो जाती है और आपका जो ऑप्टिमम प्रोडक्शन है वो पांचवें से छठे साल आना शुरू हो जाता है। हालांकि जब बीस बाय बीस की दूरी पर rambutan को लगाया गया था तब जो पांचवें छठे साल है उसमें प्रोडक्शन में कमी देखने को दर्ज की गई, जिसके बाद इसका जो इंटेंसिटी है उसको कम किया गया और प्रति एकड़ तीस पौधा रखा गया और उसके डिस्टेंस रखा गया चालीस बाय चालीस फीट। चालीस बाय चालीस फीट दूरी रखने के बाद इसमें मिरेकल चेंजेस आए। इसका जो शेप है वो स्फेरिकल हो गया, जिस तरह से एक गोला की संरचना होती है। इसके जो पत्ते हैं वो जमीन में छूने लग गए, तो ये इसका एक आइडियल शेप माना जाता है rambutan की। Rambutan का पौधा जब सात से आठ फीट का होता है तब इसको कट कर दिया जाता है मिडल से, ताकि ये गोलनुमा संरचना ले सके। Rambutan के प्रोडक्शन की बात करें तो चौथे और पांचवें साल आपको प्रति पौधा दो सौ किलो rambutan मिल जाता है और कहीं की देखा जाता है तो ये प्रोडक्शन बढ़ के तीन सौ किलो तक पहुंच जाता है।
Rambutan का प्रोडक्शन भारत में एक ही बार लिया जाता है, जबकि जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं जैसे Laos, Cambodia, Vietnam, Thailand, Indonesia, Malaysia, इन सब कंट्रीज में एक ऐसा जियोग्राफिकल लोकेशन है, यहाँ पर साल में दो बार फ्रूटिंग ली जाती है। जबकि भारत की लोकेशन कुछ इस प्रकार से है कि इसमें साल में सिर्फ एक ही बार प्रोडक्शन हम लोग ले पाते हैं और एक बार जब प्रोडक्शन आता है उसमें बहुत ही कम प्रोडक्शन आता है, जिस कारण से उस प्रोडक्शन प्रोडक्शन को रखा नहीं जाता है और एक ही बार प्रोडक्शन लिया जाता है। Rambutan की हार्वेस्टिंग जून से अगस्त तक होती है। सबसे अच्छी बात यह है कि जब ये हार्वेस्टिंग के लिए रेडी भी हो जाती है तो ये अपने आप पौधे से गिर नहीं जाती है, ये पौधे पर ही रहती है। आप इसे जब तक खुद से अपने हाथों से हार्वेस्टिंग ना कर लें, जब तक ये हार्वेस्ट के लिए रेडी हो जाती है उसके बीस दिनों बाद तक ये पौधे पर लगी रहती है। तो आइए अब समझते हैं इसके गणित को कि किस प्रकार से हमें rambutan की खेती से लाभ होता है। एक एकड़ में तीस पौधे लगते हैं चालीस बाय चालीस के चालीस बाय चालीस फीट के डिस्टेंस पर। प्रति पौधा का जो प्रोडक्शन है वो दो सौ से तीन सौ किलो रहता है। तो चलिए हम मिनिमम को लेकर के चलते हैं। एक पौधे से अगर दो सौ किलो के हमें प्रोडक्शन मिल जाती है तो एक एकड़ में तीस पौधे लगे रहते हैं, तो दो सौ गुना तीस छह हजार किलो। और छह हजार किलो अगर हम rambutan की अगर मार्केट रेट की बात करें तो ये लगभग अगर आप इसको अच्छे से पैकेजिंग करके बेचते हैं, जिस प्रकार से मॉल में बेचा जाता है, हम किसानों को देखिए अगर हम जब तक होलसेल में बेचते रहेंगे तब तक हम हमें फ़ायदा नहीं हो पाएगा। हमें मार्केटिंग खुद से करनी पड़ेगी, हमें खुद इसका पैकेजिंग करना पड़ेगा। जिस प्रकार से हम देखते हैं कि विदेशों से किस तरीके से पैकेजिंग होकर के आता है और लोग मॉल से खरीदते हैं उन फ्रूट्स को और काफ़ी अच्छे रेट्स उन लोगों को मिल जाते हैं, उसी प्रकार से हमें भी पैकेजिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जितनी अच्छी पैकेजिंग होगी हमें उतना ही अच्छा फ्रूट्स के रेट मिल पाएंगे। तो अगर हम मॉल वगैरह की बात करें वहाँ पर तो three hundred to three fifty rupees per kilo जाता है, लेकिन अगर हम होलसेल की बात करें तो होलसेल में जो मिनिमम से मिनिमम पकड़ लिया जाए तो एक सौ बीस रुपये प्रति किलो जाता ही जाता है। तो एक सौ बीस गुना छह हजार, सात लाख बीस हजार रुपया इसके आपके रुपये बनते हैं प्रति एकड़। अगर हम बीस हजार को छोड़ भी दिया जाए कि चलिए हमारा जो जितना भी लेबर कॉस्ट है, स्प्रे वगैरह, हालांकि इसमें जो बाकी हमारा जो खर्चा होता है जैसे कि पेस्टिसाइड के स्प्रे वगैरह होता है, इसमें ये सब सारी चीज़ें नहीं लगती हैं। इसमें सिर्फ आपको जो हार्वेस्टिंग कॉस्ट आएगा और एक समय जब आप इसको फर्टिगेशन करते हैं, कुछ खाद वगैरह देते हैं, तब इसका कॉस्टिंग बढ़ता है। तो अगर हम बीस हजार रुपया छोड़ भी देते हैं तो सात लाख रुपया बैठे बैठे हमें घर बैठे बैठे कमाई करने को देखने को मिल जाती है। तो सात लाख रुपया एक एकड़ में बहुत ही अच्छी कमाई है। अगर हम खाद की बात करें तो इसमें कुछ अलग से खाद नहीं दिया जाता है, जो गाय का गोबर होता है, जो ऑर्गेनिक मैन्योर होता है, वही दिया जाता है। बाकी आप इसको साल में एक बार एन पी के दे सकते हैं, नाइट्रोजन पोटाश फास्फोरस, जो उन्नीस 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 के रेशियो में आता है।
बाकी आप जो सिंपल गाय का गोबर है वही दीजिए, जो काउ मेन्योर है, और इसमें आप ऑर्गेनिक फार्मिंग भी कर सकते हैं, जिससे आपको सर्टिफिकेशन भी मिल जाएगा और इससे आपके जो प्रोडक्ट है इसको और भी ज़्यादा दाम मिलने के चांस बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको rambutan के बारे में एक अच्छी समझ विकसित हो गई होगी अब तक। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय जवान, जय किसान, जय हिंद। मिलते हैं अगली वीडियो पर कुछ अन्य इन्फॉर्मेटिव जानकारियों के साथ। धन्यवाद।